हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज मैं आप लोगों के समक्ष कवि बिहारीलाल के एक दोहे को लेकर प्रस्तुत हूँ। कवि बिहारीलाल हिंदी साहित्य के रीतिकाल के एक प्रमुख कवि हैं और इनका प्रमुख ग्रंथ है सतसई। सतसई के दोहे के बारे में कहा जाता है कि इनके दोहे जो हैं अपार भावराशि को अपने में समेटे हुए हैं और इसी कारण इनके दोहे को गागर में सागर कहा जाता है। इसके साथ ही साथ इनके दोहे इतने प्रभावपूर्ण हैं, अर्थ गांधीर्य से युक्त हैं कि इनके दोहे के लिए ही कहा गया है, सतसैया के दोहरे जियो नाविक के तीर, देखन में छोटन लगे, घाव करे गंभीर। तो ऐसे ही एक दोहे को लेकर आज मैं आप लोगों के समक्ष उपस्थित हूँ। सबसे पहले मैं इस दोहे को पढ़कर सुनाऊंगी, फिर इसके कठिन अर्थ को बताने के बाद ही पंक्ति की व्याख्या करूंगी और तत्पश्चात विशेष भी बताऊंगी। तो चलिए आरंभ करती हूँ। को कहि सकै बड़ेनु सौ,लखें बड़ीयौ भूल, दीने दई गुलाब की, इन डारुनु वे। तो अब चलिए मैं कठिन शब्द के अर्थ को बताती हूँ। कठिन शब्दों के अर्थ, को अर्थात कौन, कहि सके माने कह सकता है, बड़ेनु मतलब बड़े, सामर्थ्यवान, सौ मतलब को, लखे मतलब देखकर, बड़ियो माने बहुत बड़ी, भूल यानी गलती, दीने माने दिया, दई मतलब भाग्य विधाता, दैव ईश्वर, इन माने इस, यहाँ पर कांटों के लिए इसका प्रयोग है, कांटों से भरी, डारुनु मतलब डालियाँ। तो अब चलिए मैं पंक्ति की व्याख्या करती हूँ। कवि बिहारीलाल जी ने अपने सतसई में श्रृंगार, भक्ति और नीति संबंधी दोहे को लिखा है। यह दोहा नीति संबंधी है। इस दोहे का प्रसंग यह है, किसी भी सामर्थ्यवान, शक्ति संपन्न को देखा गया है कि वे जब किसी गलती को करते हैं, यानी जो हमें गलत लगता है, उस गलती के पीछे कोई ना कोई अच्छा उद्देश्य छिपा रहा है। जैसा कि हम लोग कभी-कभी कहते हैं ना कि ईश्वर हमारे लिए बड़ा बुरा कर रहा है, ईश्वर ने हमारे जीवन में दुख दे दिया है। लेकिन ईश्वर ने दुख हमें दिया है, लेकिन उस दुख से जो हमारे अंदर विभिन्न प्रकार के अच्छे गुणों का विकास हो रहा है, जो हमारे व्यक्तित्व को और भी परिष्कृत कर रहा है। इन बातों को हम नहीं देखते हैं। यदि आप इन बातों को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जिसे हम गलती कह रहे हैं, उस गलती के पीछे एक अच्छा उद्देश्य छिपा है। जैसे कि कहा जाता है कि नदी में बाढ़ आ जाती है, तो जब नदी में बाढ़ आती है तो नदी तो एक प्रलय मचा दी, लेकिन जब नदी का पानी वापस चला जाता है तो नदी के किनारे की जो भूमि है वह क्या हो जाती, काफ़ी उपजाऊ हो जाती है। ठीक इसी तरह से जब समुद्र में लहरें उठती हैं तो बड़ी भयानक होती है, लेकिन लहरें अपने साथ क्या करती है, बहुत सारे कीमती रत्न, मोती, माणिक्य इत्यादि को किनारे पर फेंक के वापस चली जाती है। जैसा कि अंधेरा के बाद एक नई सुबह होती है, ठीक इसी तरह से जीवन में नकारात्मकता होती है, उसके बाद जो है सब कुछ सकारात्मक हो जाता है। तो हमें इस बात को ध्यान रखना चाहिए। देखिए, को कहि सके बड़ेनु सो, कवि बिहारीलाल जी कहते हैं, को कहि सके, कौन कह सकता है, को कहि सके यानी कौन कह सकता है, यानी कोई नहीं कह सकता है। किसे नहीं कह सकता है? बड़ेनु सो यानी जो सामर्थ्यवान है, जो बड़े हैं, उन्हें कोई कुछ नहीं कह सकता है। किस बारे में नहीं कह सकता है? लखे बड़ियो भूल, लखे माने देखकर, बड़ियो माने बड़ी, बहुत बड़ी, भूल यानी गलती, यानी बड़े सामर्थ्यवान जब गलती करते हैं तो उन गलतियों को देखकर भी कोई कुछ नहीं कह सकता, उन पर कोई दोष नहीं लगा सकता, उन पर दोषारोपण नहीं कर सकता है, क्योंकि जब वे गलती कर रहे हैं तो उस गलती के पीछे उनका एक अच्छा उद्देश्य होता है। उदाहरण के तौर पर उन्होंने क्या कहा है, देखिए, दीने दई गुलाब की, दई मतलब ईश्वर, ईश्वर ने क्या दिया गुलाब को? गुलाब का फूल जो बहुत ही सुकोमल होता है, सुंदर होता है, ऐसे गुलाब के फूल को विधाता ने क्या दिया है? इन डारुनु वे फूल, इन डारुनु यानी कांटों से भरी हुई डालियाँ दी है, यानी विधाता ने गुलाब के फूल को क्या दिया? कांटों से भरी डालियाँ। ये सबको दिखाई दे रहा है कि इतना सुंदर गुलाब का फूल है, लेकिन खिलता कहाँ है? कांटों में खिलता है।
लेकिन इस बात को लोग नहीं समझ पाते हैं कि उस सुकोमल सुंदर गुलाब के फूल के रक्षा हेतु ही उसे कहाँ खिलाया गया है? कांटों से भरी डालियों में, ताकि कोई भी जानवर हो या अन्य कोई भी उस फूल को नष्ट ना कर सके। यानी गुलाब की रक्षा के लिए है। तो हम क्या देख रहे हैं? हम एक तरफ देख रहे हैं कि उसके कांटे ही कांटे हैं और उस पर गुलाब का फूल खिला है। ये बड़े दुख की बात लगती है कि इतना सुंदर फूल कहाँ खिला है? कांटे में खिला है। लेकिन हम इस बात को नहीं देख पा रहे हैं कि ये कांटा भी ईश्वर ने इसीलिए दिया है ताकि उस फूल की रक्षा हो सके। तो परम ब्रह्म विधाता ने जो कुछ भी किया है इस संसार में, एक उद्देश्य से किया है। यदि किसी के जीवन में दुख है तो उस दुख को देने के पीछे भी कोई ना कोई उद्देश्य है, ये हम नहीं देखते हैं। इस बात को हम कब समझते हैं? बहुत दिन बाद समझते हैं कि हमारे जीवन में क्यों दुख आया। देखिए, आप देखते हैं किसी के जीवन में बहुत पैसा होता है तो कहते हैं भगवान ने उसे बहुत कुछ दिया, लेकिन आप ये भूल जाते हैं कि उस पैसे के साथ उस व्यक्ति के जीवन में इतनी बुराइयां आ जाती हैं कि उस पैसे का महत्व ख़त्म हो जाता है। ठीक इसके विपरीत आप लोगों ने ऐसा भी देखा होगा कि कुछ लोगों के पास पैसे नहीं होते, बड़े गरीब होते हैं, लेकिन काफ़ी मेहनती होते हैं, काफ़ी ईमानदार होते हैं, उनके अच्छे संस्कार होते हैं, उनमें अच्छाइयाँ होती है, वो दयालु होते हैं, दूसरों की सहायता करते हैं और अपने परिश्रम के बल पर, मेहनत के बल पर एक अच्छी मुकाम तक पहुँचते हैं। तो ये अच्छी मुकाम तक पहुँचने के लिए सीढ़ी क्या थी? उसका दुख। दुख से जो उत्पन्न उसके जो संस्कार हैं, दुख से उत्पन्न जो उसके गुण हैं, ये ही सीढ़ियाँ हैं जिन सीढ़ियों पर चढ़ते हुए वह व्यक्ति एक अच्छे मुकाम तक पहुँचता है। बहुत से उदाहरण ऐसे हैं जहाँ आप लोगों ने ऐसा ही बहुत कुछ देखा है, जैसे कि हमारे राष्ट्रपति का एक उदाहरण ले लीजिए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री और एक राष्ट्रपति हैं doctor A P J Abdul Kalam. मैंने यहाँ पर सिर्फ तीन महापुरुषों का नाम लिया है, इसके अतिरिक्त और भी महापुरुष हैं जिसके बारे में आप जानते ही हैं कि जो गरीबी में पलकर भी अपने अंदर अच्छाइयों को ग्रहण किया और अपने अच्छाइयों के सीढ़ी के माध्यम से, यानी अपने अच्छाइयों के बलबूते पर ही एक अच्छा मुकाम हासिल किया, सफलता की ऊंचाइयों को छुआ।
तो इसीलिए हमें परम ब्रह्म भाग्य विधाता को दोष देना ठीक नहीं है कि गुलाब के फूल को कांटों में क्यों खिला दिया, क्योंकि ईश्वर किसी भी कार्य को किसी उद्देश्य से ही करते हैं, उनका कोई भी कार्य बिना उद्देश्य के नहीं होता है। ठीक इसी तरह से कवि बिहारी लाल जी भी ने कहा है कि अगर कोई सामर्थ्यवान व्यक्ति कोई गलती कर रहा है या कुछ गलती कर बैठा है तो उसके पीछे भी कोई ना कोई उद्देश्य छिपा होता है, क्योंकि बड़े लोग यानी सामर्थ्यवान लोगों से होने वाली चूक को देखकर आप ये नहीं कह सकते हैं कि उनसे कोई गलती हुई है, क्योंकि उनकी गलती के पीछे कोई ना कोई अच्छाई छिपी होती है। तो यही है इस दोहे का अर्थ। तो अब चलिए मैं इसका विशेष लिखवा दूँ। विशेष, कवि बिहारी ने अपने सतसई में श्रृंगार, भक्ति और नीति संबंधी दोहे को लिखा है। उनका यह दोहा नीति संबंधी दोहा है। दूसरा है, प्रस्तुत दोहा के माध्यम से कवि ने यह बतलाया है कि ईश्वर के द्वारा बनाए गए इस संसार में हर चीज़ के पीछे उनका एक विशेष उद्देश्य होता है। जैसे गुलाब फूल की रक्षा के लिए ही उसे कांटों का साथ दिया गया है। ठीक इसी प्रकार जीवन में घटित बुरी घटनाओं के पीछे या साथ कोई अच्छी बात जुड़ी होती है। तीसरा देखिए, कवि ने जीवन को सकारात्मक सोच के साथ अपनाने का एक दृष्टिकोण दिया है। चौथा, यह एक दोहा छंद है। इसके चार चरण में से प्रथम व तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं तथा द्वितीय व चतुर्थ चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती है। तुक प्राय दूसरे और चौथे चरण के अंत में होता है। पांचवा देखिए, प्रस्तुत दोहा में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग मिलता है। दीने दई में द वर्ण की आवृत्ति से अनुप्रास अलंकार है। छठा, काव्य भाषा मधुर ब्रज भाषा है। सातवां, एक छोटे से दोहे में अपार भाव राशि का उद्गार होने के कारण ये गागर में सागर की उक्ति को चरितार्थ करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि इस दोहे का अर्थ आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।